Shantikunj online classes में आपका स्वागत है बच्चों। चलिए हम पहला चैप्टर शुरू करते हैं। बच्चों, आपका पहला चैप्टर है प्राकृतिक एवं पूर्ण संख्याएँ, यानी नेचुरल एंड होल नंबर। चलिए हम इसके प्रश्न उत्तर देखते हैं। पहला अभ्यास। बच्चों, आपका पहला अभ्यास, चलिए इसका पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित संख्याओं को भारतीय विधि में अल्प विराम का प्रयोग करके लिखिए तथा उन्हें भारतीय विधि के अनुसार शब्दों में लिखिए। चलिए हम पहला प्रश्न हल करते हैं। इसमें पहली संख्या संख्या देखिए। बच्चों, इस प्रश्न में ये हमारी पहली संख्या है। हमें इसमें अल्प विराम का इस्तेमाल करना है और साथ में हमें इससे, इस पूरी संख्या को हिंदी में लिखना भी है। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। जब हम अल्प विराम का इस्तेमाल करते हैं तो हम इस पूरी संख्या को कॉमा लगा के इस तरह से लिखते हैं। तो अब आप देखिए बच्चों, इसको हमने शब्दों में किस तरह से लिखा है। देखें, उनचास लाख बत्तीस हजार नौ सौ सत्रह। चलिए इसी तरह से हम इसका दूसरा भी हल करते हैं। हमारे पास जो संख्या है वो ये रही। चलिए इसे हम अल्प विराम के साथ साथ इसको शब्दों में लिखते हैं। देखिए, मैंने इससे पहले अल्प विराम लगा के लिखा और फिर बाद में इसको शब्दों में लिख दिया है। तो बच्चों, आपका ये जो प्रश्न है, इन सभी को जितने भी इसके पार्ट्स हैं आपको इसी तरह से करने हैं। मैंने आपको दो करके दिखाए हैं, बाकी जितने भी हैं आपको होमवर्क में करना है। चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित संख्याओं को अंकों में लिखिए। यहाँ पे कुछ संख्याएँ दी हुई हैं, उन्हें हमें अंकों में लिखना है, जिसमें पहला है नब्बे हजार नौ सौ नब्बे। चलिए हम इसे लिखने की कोशिश करें। यहाँ देखिए, मैंने इसे कॉपी में लिखा है नब्बे हजार नौ सौ नब्बे। इसे किस तरह से लिखेंगे आप, चलिए देखते हैं। हमें इस तरह से लिखना है, ठीक है। चलिए अब दूसरा इसी तरह से देखें। हमारे पास दूसरा है पांच लाख चालीस हजार दो सौ नौ। चलिए इसे लिखते हैं। प्रश्न नंबर दो, इसका दूसरा हिस्सा था पांच लाख चालीस हजार दो सौ नब्बे। हम इसे शब्दों में इस तरह से लिखेंगे। चलिए एक और देखते हैं। देखिए, तीसरा है तिरपन लाख पचपन हजार चार सौ इक्कीस। इसे हमने शब्दों में इस तरह से लिखा है। बच्चों, आपका प्रश्न नंबर दो आपको इसी तरह से बाकी इसके जितने भी पार्ट्स बच रहे हैं उसको अपने होमवर्क में करना होगा। तो आज के लिए बस इतना ही करते हैं। आ, आशा करती हूँ आप इसे अच्छे से समझ गए होंगे और जो बाकी मैंने आपको होमवर्क में दिया है उसे आप बहुत ही आसानी से अपनी फेयर कॉपी में एज होमवर्क लिख भी लेंगे। बच्चों, आपका होमवर्क है क्वेश्चन नंबर वन में three, four, five, six, seven, eight ये पार्ट्स करेंगे और क्वेश्चन नंबर टू में four, five, six, seven, eight और नाइन को करेंगे। तो बच्चों, आप इन दोनों प्रश्नों के उत्तर को अपनी कॉपी में ज़रूर कर लें और तब तक आप सभी अपना ध्यान रखें।